नमस्कार मैं हूनीलू इरान और साओधी अरब ये इस रीजन में एक दूसरे के अगेंस्ट बलंबे समय से खड़े हुआ है दोनों धूरी माने जाते है जितने विवाद है यहां पे एक छोर पे साओधी अरब खड़ा है दूसरी तरफ इरान खड़ा हुआ है लेकिन ये पहला मौका है और वह भी इस वार के बीच में ये इरान की तरफ से इस तरह की बात सामने आई है कि रेड सी में साओधी अरब के साथ हम वार ड्रिल कर सकते है हाला कि अभी इसको लेके रियाद ने साओधी अरब की तरफ से कुछ नहीं कहा गया है वो खामोश है लेकिन अगर इस तरह की बात सामने तो देखे, यह एक इस्रेयेल के लिए बड़ा जटका है है। इसमें कोई शख नहीं है। अगर किसी तरह का ज़ती चौत इरॉन ऐरन से होता है, तो साउदी अरब के जो गटार सुपल हो जो एरबे कीन के परूरे परूर में कोई और increase भी करना साूधी एर. ऐसे समय में अगर विस तरह की कोई चर्चाएग सामने आ रही है कि साउधी अरब के साथ इराण रेडसीमें वोरड्रियल कर सकता है तो ये बड़ा है थे चर्चाहिं đang करने के बाधारे वालिक। और वो भी इन हालात में जब इस्रेयल पे लगातार हमले हो रहे हैं और इस्रेयल एक प्रकार का युद्ध चेड़े रखा है तो यह अपने आप में एक बड़ी दिल्चस्प खबार है और देखिए यह जो प्रोक्सी संगटन है जिसकी आप बात शुरुआत जहां से आपने सामने आने के बात से बताया जा रहा है कि जितने प्रोक्सी संगटन है उन्होंने एक बार पूरी ताकत के साथ फिर से इस्रेयल को निशाना बनाना शुरू कर दिया है तो यह जो रिसेंट हमले देखे हमने पिछले 48 घंटे के उसकी एक बड़ी वज़ा यह भी बताई जा कि इसरेयल कोई बड़ा हमला एरान के उपर करेंगा लेकिन अब तक वह सारी चीज़े नहीं दिखा देरी है वह बला पर या पर हमास पर या हूती को किसी तरह से टारगेट हो रही है अमेरिका के तरह से तरह से अबरा है। लेकिन इसकी सवाल उपता है इसचीछों को लेक जो है वो नेतनियाहु के लिए बिलकुल इसरेयल थीक नहीं है देखिए आप हिस्ष्बुल्ला की तरफ जो है लेपनन में आपका युदु चल रहा है गजा में अभी तक आपके बंदक हैं उनके बारे में आपको कोई क्लू नहीं है कि वो कहां पर नहीं है खुती अलग जिसमें मतलब सीधा हमला ना करना पड़े इरान पे और ऐसा बताया जाता है कि जो खामे नहीं है वो अब इसरेल के टार्गेट पे यह एक बड़ी बात निकल के सामने आई खासकर यह नेतन याहू के घर पे जो ड्रोन अटैक हुआ इसने जो है बड़े सवाल खड़े कर दि आप देखिए ड्रोन जो है वो नेतनियाहू के घर के ऊपर तक आ जाता है और उससे अटैक हो जाता है यह अपने आप में बहुत बड़ा सुरक्षा लैप्स था इसरेल का इसमें कोई शक्त नहीं है उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि हो सकता है कि जो हिजबुल्ला के जैसे लीडर्स को जिस तरह से निशाना बनाया गया इसी तरह का कोई कोवर्ट ऑपरेशन खामेनेई के खिलाफ जो हो सकता है अब इसमें देखिए कई सारे ऐसे संगठन है जो एरान की सरकार से और खामेनेई से खुश नहीं है यह बगावत करने वाले संगठन है जैसे मैं आप और UAE का समर्थन है ये वो संगठन है इरान के जो वहां की सरकार और खामिनई से खुश नहीं है और समय बीच-बीच में इनकी तरफ से बगावत होती रहती है कहा ये जा रहा है कि हो सकता है कि इस्रेल और नेतनियाहू इनके समर्थन से इरान में कोई एक बड़ा कोवर्ट आपरेशन कर सकते हैं और निशाने पर होंगे खामिने तो बहुत सारी इसी वज़़ा है एक दूसरे पर हमले हो रहे हैं अभी भी इस्रेल लेबनान पर लगतार हमले कर रहा है एसे में जिस चक्रवियों की बात हो रहे है और इस युद में बंते बिगढ़ते समीकर्णों की बात भी हमने आज की है तो किस तरह से ये जो पूरे हमले है या युद्ध है किस दिशा में जा रहा है कौन किस के साथ है कौन किस के साथ नहीं है आगे आने वाले दिनों में क्या कुछ होगा इस पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है आप बने रहे हमारे साथ